हेलो एवरीवन, मैं हूं sumit kumar nager और computerguruhub में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं switching techniques के बारे में, जो है आपके चैप्टर 10 का फोर्थ पार्ट, जिसके अंदर हम बात करेंगे कि स्विचिंग टेक्निक क्या होती है और कौन-कौन सी होती है। तो चलिए करते हैं शुरुआत। सबसे पहले बात करते हैं कि स्विचिंग टेक्निक होती क्या है। स्विचिंग टेक्निक बेसिक एक वो टेक्निक होती है जिसके अंदर हम जो है दो सिस्टम को या पूरे नेटवर्क को आपस में जोड़कर अगर मुझे डेटा को एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर भेजना है तो वो किस तरीके से भेजा जाएगा। तो switching techniques जो हमारे चैप्टर में दी हुई हैं, जो हमारी बुक में है, जो आपके सिलेबस में है, वो तीन तरह की हैं। सबसे पहले आती है Circuit Switching, दूसरी आती है message switching और तीसरी आती है Packet Switching. तो सबसे पहले हम बात करते हैं Circuit Switching के बारे में। Circuit Switching टेक्निक में क्या होता है, इस टेक्निक में जिन दो कंप्यूटर के बीच में आपस में डेटा ट्रांसफ़र होना होता है, सबसे पहले उनके बीच में एक फिजिकल कनेक्शन बनाया जाता है और फिर जो है वो डेटा ट्रांसफ़र होता है एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम के बीच में। इसका एग्जांपल अगर आप देख सकते हो तो आप इस तरीके से इसका एग्जांपल देख सकते हो कि मान लो जैसे ये दो सिस्टम जो है वो यहाँ पर एक नेटवर्क से जुड़े हुए हैं और दूसरे दो दूसरे नेटवर्क से जुड़े हुए हैं। तो इस सिस्टम को अगर इस वाले से बात करनी है तो क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ जो है इसका बीच में एक कनेक्शन बनेगा और यहाँ से यहाँ एक कनेक्शन बनेगा। तो ये क्या हो जाएगा, एक पूरा फिजिकल कनेक्शन इनके बीच में एस्टेब्लिश हो जाएगा, जिससे फिर ये डेटा ट्रांसफ़र हो जाएगा। अगर मान लो इसको इस वाले सिस्टम से बात करनी होगी तो ये कनेक्शन यहाँ की बजाय जो होगा वो इस वाले सिस्टम से बन जाएगा, और अगर मान लो इसको इस वाले सिस्टम के बजाय इस वाले सिस्टम से बात करनी होगी तो ये कनेक्शन कुछ इस तरीके से बन जाएगा। ये आपका सबसे रिलायबल और सबसे पुराना तरीका है जिसके अंदर बात की जाती है। अगर आप पुरानी मूवीज़ देखते हो, 70-80 के टाइम की देखते हो, तो उसमें पहले आपने सुना होगा कि ट्रंक कॉल का जिक्र आता है कि एक आदमी फ़ोन करता था, ट्रंक कॉल करते थे, फिर एक लड़की की आवाज़ आती थी, फिर वो बोलती थी कि आपको उस वाले सिस्टम से कनेक्ट करेंगे, उसमें टाइम लगेगा। तो पहले फ़ोन कॉल होने में बहुत लंबा टाइम लग जाता था। उसके अंदर क्या होता था, हमारी जो मैनुअल कनेक्शन बनते थे कि मैनुअल कनेक्शन है, जैसे एक बोर्ड बना होता था उसकी वायर यहाँ से निकाल के यहाँ डाल दी, यहाँ के यहाँ से वायर निकाल के यहाँ डाल दी, तो जाके फिजिकल कनेक्शन बनता था। और इस तरीके से जो होता था टेलीफोन के ऊपर बात हो पाती थी। इसी का दूसरा एग्जांपल जो लाइव आपने देखा होगा वो ये देखा होगा कि कहीं पर हॉस्पिटल में या किसी स्कूल में या किसी बड़ी कंपनी में आप जाते हो तो वहाँ पर एक टेलीफोन सिस्टम रखा होता है जिसके अंदर वो नंबर डायल करते हैं, जैसे 130, 152 कुछ करके ऐसे नंबर डायल करते हैं और वो डायरेक्ट जो है वो नंबर दूसरे के पास चला जाता है। तो ये किसके थ्रू पॉसिबल होता है, ये एक पी बी एक्स ओ सिस्टम होता है जिसको Circuit Switching डिवाइस भी कहा जाता है। तो ये आपस में कनेक्ट बनाएंगे, दो सिस्टम के बीच में आपस में कनेक्शन बनेगा, फिजिकल कनेक्शन बनेगा और उसके थ्रू कॉल होगी। पहले ये क्या होता था, पहले मैनुअली होता था और अब ये जो है सॉफ्टवेयर के थ्रू जो है वो हो जाता है। तो मोस्ट मोस्टली इसका यूज़ किया जाता है जो टेलीफोन लाइन्स है, जो फिजिकल लाइन है जिनमें वायर लगती है बाकायदा, तो वो सारा जो कनेक्शन है वो इसके थ्रू बनता है। फिर उसके बाद बारी आती है Message Switching की। Message Switching को आप किस तरीके से देख सकते हो? Message Switching के अंदर जो है हम इसका एग्जांपल ले सकते हैं कि इसके बीच में क्या किया जाता है कि जो भी मैसेज मेरे को सेंड करना होता है मैं वो अपनी तरफ से सेंड कर देता हूँ। फिर बाद में क्या होता है, बीच में अलग अलग तरह की कई यूनिट होती हैं, सारा का सारा डेटा पहले उसके पास जाएगा, फिर वो क्या देखेगा कहीं आगे जब उसको डेटा भेजना है कि कोई लिंक फ्री है या नहीं है, तो जैसे ही लिंक फ्री मिलेगा वो डेटा उसके पास भेज देगा। और फिर ऐसे ही ये प्रोसेस जब तक चला जाएगा जब तक डेटा जो है वो एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक नहीं पहुंच जाता। तो इसके अंदर क्या होता है, बेसिकली जो मैं मैसेज भेजता हूँ वो एक अगली जो मेरी इंटरमीडिएट यूनिट होती है उसके ऊपर स्टोर होता है और फिर फॉरवर्ड होता है। तो ये टेक्निक किस तरीके से काम करती है? ये टेक्निक कुछ इस तरीके से काम करती है कि जैसे कोई टर्मिनल वन है या टर्मिनल टू है, किसी को आपस में अगर सिस्टम भेजना है तो वो अपना मैसेज भेजेंगे और फिर वो पहले एक जगह पर स्टोर होगा, फिर दूसरी लोकेशन पर फॉरवर्ड होगा, फिर वहाँ स्टोर होगा, फिर अगली लोकेशन पर फॉरवर्ड होगा। तो इस तरीके से जो है ये डेटा जो है एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर के ऊपर जाता है। इसका बेसिकली आपको अगर मैं लाइव एग्जांपल बताऊं तो आज के टाइम पे आप समझ सकते हो कि कोई भी डिलीवरी सिस्टम है, जैसे आप अपना ऑनलाइन अगर कोई ऑर्डर करते हो, जैसे सपोज़ आप अमेज़ोन पे कोई आपका ऑर्डर करते हो तो वो अमेज़ोन वाला क्या करता है, आपने दूसरे को बता दिया कि ये ऑर्डर मुझे चाहिए, वो क्या करेगा उसकी पूरी पॉकेट पूरी तरीके से पैकेजिंग करके वो भेज देगा और वो क्या रहेगा जो हमारा अमेज़ोन का वेयर हाउस है तो उसमें चला जाएगा। और फिर वहाँ से क्या हो जाएगा, वहाँ से जब डेटा चलेगा यानी कि आपके पास जो डेटा आना है वहाँ पर ये सारा बॉक्स जो है वो फॉर एक ट्रक में स्टोर होके आपके पास चला आ जाएगा। तो ये बेसिकली क्या है, ये एक एग्जांपल है स्टोर एंड फॉरवर्ड मैकेनिज्म का। आप अगर अमेज़ोन का डिलीवरी सिस्टम देखो तो आप उससे रिलेट कर सकते हो कि कैसे एक मैसेज मैसेज को आप रिप्लेस कर लो किसी प्रोडक्ट के थ्रू एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन पर पहुंचता है। सिमिलर तरीके से जो है हमारी Message Switching काम करती है। इसके अंदर जो बहुत बड़ा डिफरेंस ये है कि जो मैसेज हो सकता है उसका कोई साइज़ फिक्स नहीं होता, वो जितना भी मर्जी चाहे उतने मर्जी का साइज़ हो सकता है। फिर उसके बाद जो हमारी जो थर्ड टेक्निक आती है, जो लेटेस्ट टेक्निक है जो आज के टाइम पे यूज़ होती है, उसको बोलते हैं Packet Switching. Packet Switching में क्या होता है कि जो भी आपका डेटा है उसको एक सर्टेन लेंथ ऑफ मैसेजेस में उसको ब्रेक कर दिया जाता है और उन सारे चीज़ों को है एक पर्टिकुलर हेडर के अंदर डाल दिया जाता है। अब हेडर के ऊपर क्या हो जाएगा, वो सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी कि आपकी चीज़ें कहाँ हैं, किसके पास जानी है, कौन से एड्रेस के पास जानी है, उसके अंदर क्या होगा, उसके अंदर वो डेटा होगा, वो इन्फॉर्मेशन जो है ये और मैसेज जो हमारी Switching है वो दोनों सिमिलर तरीके से काम करती हैं, बट दोनों में क्या डिफरेंस है, दोनों में डिफरेंस ये है कि जो message switching थी उसमें आपका डेटा स्टोर एंड फॉरवर्ड हो रहा था, इसके अंदर क्या होता है, डेटा सिर्फ फॉरवर्ड होता रहता है। इतना स्टोर होता है बफर मेमोरी में जो भी स्टोरेज होगा, क्योंकि बफर तो चाहिए ही चाहिए हमें कोई भी कम्युनिकेशन सिस्टम में, तो बफर एंड फॉरवर्ड वाला सिस्टम होता है, ना कि पूरा का पूरा मैसेज जो है आपका वो स्टोर किया जाता है। इस चीज़ को आप किस तरीके से समझ सकते हो, इस चीज़ को समझने का सिंपल सा उपाय ये है कि अगर आप किसी के पास कोई पोस्ट कार्ड भेजते हो या कोई लेटर लिख के भेजते हो, तो जैसे ही आप उसका लेटर लिखोगे तो वो क्या हो जाएगा, सारे के सारे लेटर जो होंगे वो एक सी एक तरीके से दिखे जाएंगे। उसके अंदर जो है जो या पोस्ट कार्ड है जो भी उसके अंदर आपने कंटेंट लिखना होगा वो लिखा जाएगा। बाहर वो आ जाएगा कि किसके पास भेजना है और ये डिटेल आ जाएगी कि किसके पास से भेजा गया है। तो Packet Switching जो है वो सिमिलर तरीके से काम करती है जैसे हमारा लेटर डिलीवरी सिस्टम होता है। और इसके अंदर क्या होता है, जो डेटा होता है वो सिमिलर टाइप ऑफ पैकेट्स में तोड़ दिया जाता है, सबकी नंबरिंग होगी। जैसा कि पिछले वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि टीसीपी और आईपी दो प्रोटोकॉल मिलके जो है वो इस वाले सिस्टम के ऊपर काम करती हैं। तो टीसीपी वाला जो सिस्टम है जहाँ पर डेटा को पैकेट्स में तोड़ा जा सकता है, उनकी प्रॉपर सीरियल नंबर की जाती है और वही डेटा जो है जो दूसरा वाला सिस्टम होगा उसी के ऊपर ये सारा डेटा जो है वो असेंबल किया जाता है और फिर उसके थ्रू काम होता है। तो सेम चीज़ें होती हैं हमारी Packet Switching की टेक्निक में। I hope आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। बहुत छोटी सी चीज़ है, बट आगे जैसे हम networking पढ़ेंगे तो ये वाली चीज़ें जो है वो बहुत बड़ी हो जाएंगी। तो I hope आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। So thank you all, thank you for watching and don't forget to like, share and subscribe ComputerGuruHub.